दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे, आज इस वीडियो के अंदर हम आपको सिखाएंगे कि अपने keyboard में आप hindi to english आप chatting kaise करेंगे या आप typing kaise करेंगे। जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि हमने यहाँ पर लिखा हुआ है तुम कहाँ जा रहे हो, तो यहाँ पर इसका English में कन्वर्ट हो चुका है वेयर आर यू गोइंग, और इसे आप यहाँ से सेंड कर पाएंगे। इसी प्रकार आप अगर नोट बना रहे हैं या आप नोट लिख रहे हैं तो आप हिंदी में यहाँ पर typing करेंगे या आप हिंदी में बोलेंगे तो आपका जो भी होगा सारा का सारा English में आपका typing होगा। मैंने एग्जाम्पल के तौर पर ये मैंने आपको दिखाया हुआ है और ये हमारा एक स्क्रीनशॉट है। चलते हैं आप अपने व्हाट्सएप पर। व्हाट्सएप पर जाने के बाद हम यहाँ पर एक अकाउंट ओपन कर लेते हैं। अकाउंट ओपन करने के बाद इस पर हम टच करेंगे तो हमारा इस तरीके से keyboard ओपन हो जाता है। अब यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है, तो सबसे पहले हम इस पर टच करेंगे और यहाँ पर मैं hindi to english सेलेक्ट कर लेता हूँ। जैसा कि आपको देखने को मिल रहा होगा English यानी कि हिंदी टू अंग्रेजी। अब यहाँ पर आपको क्या करते हैं कि बोल देते हैं हम यहाँ पर हेलो भाई कैसे हो। तो जैसा कि आप देख पा रहे होंगे कि मैंने यहाँ पर बोला हेलो भाई कैसे हो, या आप यहाँ पर typing भी कर सकते हैं कि हेलो भाई कैसे हो। और यहाँ पर आप देखेंगे कि आपका English में कन्वर्ट हो चुका है hello brother how are you. अब यहाँ पर आपको क्या करना है कि यहाँ से राइट करना है और यहाँ से आपको इसे सेंड कर देना है। तो आपका यहाँ पर देखने को मिलेगा कि आपने English में आसानी से सेंड कर दिया है, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, और आपने हिंदी में typing किया है। तो ये सेटिंग आपका कैसे वर्क करता है आपके keyboard में, अगर आप कहीं पर भी नोट लिख रहे हैं, जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे हम आपको दिखाते हैं, हम अपना नोट ओपन करेंगे। नोट ओपन करने के बाद यहाँ पर एक नया नोट पेज निकालते हैं। यहाँ पर भी आप आसानी से कर सकते हैं, जैसा कि आपके सामने आ चुका है। हम यहाँ पर कुछ बोलते हैं, कल हमें वहाँ पर जाना है और वो काम करना है। तो जैसा कि आप देख पा रहे होंगे कि मैंने यहाँ पर कुछ हिंदी में इसे बोला और यहाँ पर देखेंगे कि आपका English में लिख चुका है, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। अब यहाँ से आपको इसे राइट करना होता है और यहाँ पर आप देखने को मिल जाएगा कि आपका पूरा का पूरा English में लिख चुका है। तो ये आपका हर जगह काम करता है, English टू हिंदी या hindi to english भी आप आसानी से कर सकते हैं। आपको English आती है और आपको हिंदी नहीं पता है तो आप यहाँ पर क्या करेंगे कि आप इस पर टच करेंगे। इस पर जब इस पर टच करेंगे तो ये जो आपका English है ये आपको इस रंग लाना होगा, यानी कि English टू हिंदी। अब यहाँ पर आप English में बोलेंगे तो वो आपका हिंदी में यहाँ पर लिख जाएगा। तो हमें यहाँ पर hindi to english करना है तो हमेशा हमको यहाँ पर हिंदी सेलेक्ट करना होगा, यहाँ पर English. तो अब आपको यहाँ पर करना क्या है कि सबसे पहले आपको यहाँ से बैक आना है। अपने keyboard को आप ओपन करेंगे जहां पर भी आप ओपन करना चाहते हैं। तो जैसे कि मैंने यहाँ पर keyboard को ओपन किया, यहाँ पर आपको सेटिंग पर क्लिक करना है। सेटिंग पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर मिल जाता है लैंग्वेज, आप इस पर टच करिए। जैसे आप इस पर टच करेंगे तो हमारे keyboard में हमारा लैंग्वेज ऐड है, तो आपके keyboard में कुछ इस तरीके से ये आपका लैंग्वेज ऐड नहीं होगा, आपका एक लैंग्वेज यहाँ पर ऐड होगा। तो यहाँ पर आपको करना क्या है कि ऐड keyboard पर क्लिक करना है।
जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पर मिल जाएगा हिंदी, आप इस पर टच करेंगे तो इस पर टच करते हैं तो यहाँ पर आ जाएगा ए बी सी टू हिंदी, यानी कि hindi to english. आप इसके सेलेक्ट करेंगे और इसे भी आप यहाँ से सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से डन करेंगे। डन करने के बाद एक बार आपको इस पर टच करना है। टच करने के बाद यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा ये, आप इसे भी एक सेलेक्ट करिए और यहाँ से आपको इसे डन करना है। डन करने के बाद आपके कीबोर्ड में चार लैंग्वेज ऐड हो चुकी हैं, एक ये और एक ये और दो आपकी ये। अब यहाँ से आपको बैक आना होगा। बैक आने के बाद अब आपको यहाँ पर कुछ भी नहीं करना है। आपके कीबोर्ड में आपको ही ट्रांसलेट का भी ऑप्शन मिल जाता है। अगर आपको नहीं मिल रहा है तो आप थ्री डॉट पर टच करेंगे। टच करेंगे तो ये आपका जो ही ट्रांस यानी कि ट्रांसलेट का ऑप्शन है ये आपका यहाँ पर शो होगा। अगर यहाँ पर है तो आपको क्या करना है कि उस पर आपको टच करना है। टच करने के बाद इस तरीके से आपको ऊपर लाना है तो वो आपका ऑप्शन ऊपर आ जाएगा। जैसे ये हमारा फ्लोटिंग कीबोर्ड ऊपर आ चुका है। अब यहाँ से बैक करेंगे तो आपका यहाँ पर ऑप्शन शो हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको क्या करना है कि आपको इस पर एक बार इस तरीके से टच करना है। टच करने के बाद यहाँ पर आपने जो लैंग्वेज सेलेक्ट किया है उसे आपको यहाँ पर क्या करना है कि यहाँ पर आपको मिल जाएगा हिंदी, आपको यहाँ पर मिल जाएगा एबीसी, आप इसे सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर देखेंगे कि hindi to english आपका सेलेक्ट हो चुका है। अगर आपका सेलेक्ट नहीं होता है तो आप इस पर एक बार टच करिए, यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा हिंदी, आप इस पर क्लिक करके अपना हिंदी सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर मिल जाएगा अंग्रेजी, आप इस पर क्लिक करके यहाँ पर आपको अपना हिंदी यानी कि अंग्रेजी आपको चूज कर लेना है। तो मैंने यहाँ पर अपना चूज करके रखा है। अगर आपका चूज नहीं होता है तो आप इसे सबसे पहले चूज करेंगे। इतना काम करने के बाद अब यहाँ पर आप अगर हिंदी में typing करना चाहते हैं तो आप typing भी कर सकते हैं। जैसे हम यहाँ पर typing करेंगे हेलो, तो मेरा यहाँ पर लिख चुका है हेलो। उसके बाद यहाँ पर लिखेंगे कहाँ पर हो, हम यहाँ पर लिखेंगे कहाँ पर हो। तो मैंने लाल लिखा हेलो कहाँ पर हो, तो यहाँ पर देखेंगे कि आपका English में कन्वर्ट हो चुका है और यहाँ से राइट करेंगे, यहाँ पर आ जाएगा हेलो how are you, आप इस पर टच करेंगे और यहाँ से आप सेंड करेंगे तो आपका सेंड हो जाएगा। इसी प्रकार आपको यहाँ पर इस पर टच करना है और आप बोल भी सकते हैं तो हेलो कल हमें वहाँ पर चलना है। तो मैंने यहाँ पर कुछ बोला हुआ है जैसा कि आप देख रहे होंगे और वो आपका English में टाइप हो चुका है और इसे आप यहाँ से सेंड करेंगे तो कुछ इस तरीके से आप आसानी से आप जो कुछ भी यहाँ पर बोल कर लिखते हैं और वो आपका English में टाइप हो जाएगा। तो ये होता है आसान तरीका अगर आप English to Hindi, आप hindi to english chatting करना चाहते हैं या आप कहीं पर भी सेंड करना चाहते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो के लिए इतना ही और वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।